RO aro की परीक्षा को लेकर अक्सर अभ्यर्थियों में ये जेन्युइन सा प्रश्न होता है कि क्या RO के लिए यानी समीक्षा अधिकारी रिव्यू ऑफिसर के लिए ओ लेवल का सर्टिफिकेट होना अनिवार्य है? तो यहाँ मैं ये भ्रम दूर किए देता हूँ, जी नहीं, RO के लिए ओ लेवल का सर्टिफिकेट होना अनिवार्य नहीं है। RO और एआरओ यानी रिव्यू ऑफिसर और असिस्टेंट रिव्यू ऑफिसर, ये दोनों ही पोस्ट एक साथ आते हैं। ये तो मेंशन नहीं होता फॉर्म में कि कितने पोस्ट RO के हैं कितने एआरओ के, पर ध्यान ध्यान रखिए कि एआरओ के लिए यानी असिस्टेंट रिव्यू ऑफिसर सहायक समीक्षा अधिकारी के लिए ही ओ लेवल का सर्टिफिकेट अनिवार्य होता है। रिव्यू ऑफिसर के लिए जो यूपीपीएससी के थ्रू आता है या फिर यूपी ट्रिपल एससी के थ्रू जो भी फॉर्म आ रहे हैं, तो समीक्षा अधिकारी के लिए ओ लेवल का सर्टिफिकेट अनिवार्य नहीं है, आपकी ग्रेजुएशन की डिग्री ही मान्य है। तो ध्यान रखिए, अगर आपने ग्रेजुएशन किया है तो आप RO का फॉर्म भरने के लिए एलिजिबल हैं। इसलिए जब भी आपका ro aro का फॉर्म आए तो अगर आप ग्रेजुएशन में अंतिम वर्ष के छात्र छात्रा हैं या फिर ग्रेजुएशन कर चुके हैं तो आप एलिजिबल हैं, आप ro aro का फॉर्म जरूर भरें। ठीक है दोस्तों, एक बात और ध्यान रखिए कि आप अगर अंतिम वर्ष के छात्र छात्रा हैं तो परीक्षा यानी जो फाइनल मुख्य परीक्षा हो जाएगी उस तक, या फिर आयोग ने जो डेट मेंशन किया है उस डेट तक आपका आपके पास ग्रेजुएशन की डिग्री होनी चाहिए, तो इस बात का भी ध्यान रखिएगा। चलिए ठीक है दोस्तों, उम्मीद है कि आपका ro aro का ओ लेवल को लेकर जो डाउट था वो क्लियर हो गया होगा। धन्यवाद दोस्तों।